चलिए प्यारे साथियों, बताइए एक बार जल्दी से फटाफट, क्या मेरी आवाज आ रही है आप लोगों तक? सभी को नमस्कार, सभी को नमस्कार, good evening, good evening, good evening. कैसे हैं आप सभी लोग? सर कहाँ हैं आप? बिल्कुल बिल्कुल मैं आ चुका हूँ आप लोगों के सामने। और प्यारे साथियों, जैसा कि आपको पता है कि आज आपका क्या है, आज आपका हिस्ट्री का लाइव टेस्ट है। तो एक बार सभी लोग जल्दी से आ जाएंगे, सेशन को फटाफट क्या करेंगे, शेयर करेंगे, ठीक है। एक बार सभी लोग जल्दी से आ जाएंगे और सेशन को क्या कर देंगे मेरे प्यारे साथियों, सेशन को आप सभी लोग शेयर कर देंगे जल्दी से फटाफट। तो आइए सभी लोग जल्दी से एक बार फटाफट और सेशन को क्या करेंगे, शेयर कर देंगे भैया सभी लोग जल्दी से, ठीक है। सेशन को जल्दी से क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे। देन आज हम लोग क्या करेंगे, अपना मोस्ट इंपॉर्टेंट प्यारे प्यारे साथियों करने वाले सेशन को। चलिए तो फटाफट आ जाइए सभी लोग एक बार जल्दी से। और रेडी हो आज के मॉक टेस्ट के लिए? आज के मॉक टेस्ट के लिए आप सभी लोग रेडी हैं कि नहीं, बताओ जल्दी से एक बार। सर एग्जाम कब होगा? जल्दी होगा भैया, देखो डेट तो दी हुई है दिसंबर की, एग्जाम जल्दी ही हो जाएगा। खलनायक गर्ल नमस्कार, खलनायक गर्ल क्या हाल चाल है? आज 200 होना चाहिए मेरे भाई, आज 200 प्लस होना चाहिए, आज 200 प्लस जाना चाहिए सेशन। एक बार जल्दी से फटाफट लाइक शेयर कर दो जल्दी सेशन को, क्योंकि एक बार टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा तो उसके बाद फिर आपको टाइम नहीं मिलेगा लाइक शेयर करने का ना। तो एक बार शुरुआत में जल्दी से शेयर कर दो ताकि सभी लोग जल्दी से आ जाए और आज पता चल जाएगा कि आप कितने गहरे पानी में हो। आज आपको पता चल जाएगा कि कितने गहरे पानी में आप लोग हो, ठीक है, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, ये जो सेशन है आपका लाइव टेस्ट का काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा ये, तो इस चीज को याद रखिएगा अच्छी तरीके से, ठीक है। क्वेश्चन पहले ही लीक हो गया यार, एक्चुअली यहाँ पे ना थोड़ा सा बोर्ड का इशू आ जाता है, डोंट वरी, कोई टेंशन नहीं है। अरे चलिए तो फटाफट आएंगे सभी लोग।
चलिए प्यारे साथियों, तो स्टार्ट करें अपने सेशन को। तो एक बार सभी लोग शेयर कर दो भैया फटाफट जल्दी से, ठीक है। और सेशन बहुत ही शानदार जबरदस्त वाला सेशन होने वाला है। आज हंड्रेड से पहले क्वेश्चंस नहीं आएगा, जल्दी से फटाफट शेयर करो, जल्दी से फटाफट शेयर करो। हंड्रेड से पहले क्वेश्चन नहीं आने वाला है, तो जल्दी से फटाफट क्या करेंगे आप सभी लोग, शेयर कर देंगे मेरे भाई, ठीक है। जल्दी से क्या करोगे, हंड्रेड से पहले क्वेश्चन नहीं आएगा तो जल्दी से फटाफट शेयर कर देंगे सभी लोग जल्दी से। चलिए तो मेरे प्यारे साथियों, आज है आपका हिस्ट्री का लाइव टेस्ट, याद रखिएगा हिस्ट्री लाइव टेस्ट है। और याद रखिएगा टोटल क्वेश्चन आपके यहां पर जितने भी क्वेश्चन है, टोटल जो प्रश्न है, टोटल प्रश्न है वो आपके 50 क्वेश्चन है। तो एक कॉपी पेन लेके बैठिएगा, एक कॉपी पेन लेके बैठिएगा और उसमें नोट करिएगा कि आप कितने क्वेश्चन सही कर रहे हो। 50 से पहले नहीं आएगा भाई, ध्यान रखना, ठीक है। तो उसमें नोट करिएगा, उसमें नोट करिएगा कि कितने क्वेश्चन सही गए। याद रखिएगा, मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूं, मेरी पहली बात सुन लो। अगर आप लोगों ने 50 में, अगर देखो याद रखना, जिनके 30 प्लस क्वेश्चन हैं, जिन्होंने 30 प्लस प्रश्न किए हैं या जिन्होंने 30 क्वेश्चंस किए, तो उनका रहेगा गुड, ये गुड में आ जाएंगे। जिन्होंने 40 प्लस क्वेश्चंस किए उनका रहेगा एक्सीलेंट, ठीक है, याद रखिएगा अच्छी तरीके से, या कह लो वेरी गुड रहेगा, वेरी गुड रहेगा। और जिन्होंने 45 प्लस क्वेश्चन के आंसर दिए, जिन्होंने 45 प्लस आंसर के क्वेश्चन दिए, समझ जाइए वो सचिवालय सहायक बनेंगे, सचिवालय सहायक, सचिवालय सहायक बनेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। तो बहुत ही शानदार जबरदस्त टेस्ट होने वाला है। 30 प्लस गुड है, ठीक है, लेकिन जो 45 प्लस है तो ये मान के चलें कि आप सचिवालय सहायक के क्या है, करीब है, तो आप ये मान के आसानी से चलिएगा, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करें अपने सेशन को मेरे भाई। आ गए सभी लोग, अभी कम है, अभी दो तीन लोग कम है, जल्दी से जल्दी से आइए फटाफट। पीजी अग्निवीर बोलिए सर, बोलिए ना सर, क्या बोलूं बताओ, जल्दी से बताओ। Good evening, good evening, good evening. Share करो मेरे भाई, पचास से पहले प्रश्न आएगा ही नहीं, शेयर करो जल्दी से, जल्दी से फटाफट। क्या कर देंगे, जल्दी से शेयर कर देंगे मेरे भाई, जल्दी से फटाफट, जल्दी से फटाफट क्या कर देंगे, सेशन को शेयर कर देंगे मेरे भाई जल्दी से। चलिए 53 हो चुके हैं, स्टार्ट करें यहाँ पे।
चलो भाई, तो आज का पहला प्रश्न आ चुका है। अपने आपको एकदम गहरी सांस ले लो, पहले एकदम पहले गहरी सांस ले लो अच्छी तरीके से, है ना। शांत एकाग्र होके बैठ जाओ, कॉपी और कलम लेके बैठ जाओ। 45 प्लस सचिवालय सहायक, याद रखना, मैं फिर से कह रहा हूं यहां पे मेरी बात ध्यान से सुनिएगा कि 45 प्लस, याद रखिएगा 45 प्लस, ठीक है, याद रखिएगा कितना, 45 प्लस। तो 45 प्लस में आप सचिवालय सहायक की पोस्ट प्राप्त करेंगे। चलिए, तो इसी के साथ पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है और 15 सेकंड का टाइम है। हर क्वेश्चन में 15 सेकंड का टाइम भी मैं आप लोगों को दे रहा हूं। पहला क्वेश्चन आ चुका है और 15 सेकंड का टाइम है। क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि भारत कब एक संप्रभु गणराज्य बना? 25 अगस्त 1950 को, 26 अगस्त 1947 को, 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1948 को। आंसर बताएंगे मेरे प्यारे सभी साथी, क्या हो जाएगा यहां पे? आंसर बताओगे सभी साथी यहां पर क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लाजवाब। बताइए आंसर क्या होगा। चलिए आंसर बताएंगे फटाफट यहां पे क्या हो जाएगा कि भारत कब एक संप्रभु गणराज्य बना। आंसर बताओ मेरे प्यारे साथियों यहां पे क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो याद रखिएगा, अगर मैं बात करूं यहां पे कि भारत कब एक संप्रभु गणराज्य बना है, तो वो प्यारे साथियों 26 जनवरी 1950 को बना है। क्यों बना है? क्योंकि इस दिन संविधान पूर्ण रूप से लागू हो गया था। क्यों बना है? क्योंकि इस दिन संविधान संविधान पूर्ण रूप से पूर्ण रूप से लागू हुआ, लागू हुआ, क्योंकि इस दिन संविधान पूर्ण रूप से क्या हुआ मेरे प्यारे साथियों, लागू हुआ था। लेकिन अगर मैं बात करूं यहां पे कि 26 नवंबर 26 नवंबर 1949, 26 नवंबर 1949, याद रखिएगा इस दिन क्या हुआ था, संविधान अंगीकृत हुआ था। संविधान संविधान अंगीकृत हुआ था, अंगीकृत, संविधान अंगीकृत हुआ, ठीक है, याद रखिएगा इस दिन क्या हुआ, संविधान अंगीकृत हुआ था। इस दिन क्या हुआ था, संविधान अंगीकृत हुआ था। लेकिन याद रखिएगा पूर्ण रूप से जो लागू हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को हुआ था। इसीलिए भारत एक संप्रभु गणराज्य कब बना, तो याद रखिएगा 26 जनवरी 1950 को बना। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? Time start now, time start हो चुका है। आंसर बताएंगे क्या होगा, क्या हुआ? ऑप्शन देखने में दिक्कत हो रही है क्या? एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, अभी ऑप्शन सही कर देता हूं, डोंट वरी। चलिए बताइए, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? और समय यहां पे समाप्त हो चुका है। आंसर आज आप लोग आंसर बताते रहिए, ठीक है, अपनी कॉपी पे आंसर लिखते रहिएगा किसका क्या सही हो रहा है, यहां पे हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए, हाँ भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो याद रखिएगा, अगर मैं बात करूं भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, तो याद रखिएगा करेक्ट ऑप्शन यहां पे क्या, वॉरेन हेस्टिंग्स है। याद रखिएगा वॉरेन हेस्टिंग्स है। याद रखिएगा, अगर मैं बात करूं प्यारे साथियों, सबसे पहले बंगाल के गवर्नर जनरल हुए, सबसे पहले बंगाल का गवर्नर, बंगाल का गवर्नर क्या नाम था? तो आप कहेंगे प्यारे साथियों रॉबर्ट क्लाइव। क्या नाम था? रॉबर्ट क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, याद रखिएगा रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का गवर्नर, ये पहला गवर्नर था, ये ये पहला गवर्नर था, ठीक है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे प्यारे साथियों की बताइए अंतिम गवर्नर, तो याद रखिएगा अंतिम गवर्नर कौन था, तो अंतिम गवर्नर का नाम था मेरे प्यारे साथियों, याद रखिएगा अंतिम गवर्नर का नाम था वॉरेन हेस्टिंग्स। अब आप लोग कहेंगे हैं ये क्या हो गया सर, अभी तो आप कह रहे थे ये पहला गवर्नर जनरल है। जी हाँ, याद रखिएगा 1773 में एक एक्ट आया था, इस एक्ट का नाम क्या था? रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट, याद रखिएगा रेगुलेटिंग एक्ट नाम था, रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है। कौन सा एक्ट था? रेगुलेटिंग एक्ट था, 1773 में आया था मेरे प्यारे साथियों। और याद रखिएगा अच्छी तरीके से, और इसी में क्या किया था, इसी में क्या होता है, एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। किसकी? सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना इसी एक्ट द्वारा ही की गई थी। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पे क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन यहां पे हो जाएगा वॉरेन हेस्टिंग्स। क्या होगा? Warren Hastings is the right option यहां पे हो जाएगा, बी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। सेकंड यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि भारतीय पुरातत्व पर्यवेक्षण का गठन किसने किया? 15 सेकंड का टाइम है, आंसर बताओ। टाइमर खत्म होते ही ना, जैसे टाइमर खत्म हो जाए तो वैसे ही आप आंसर मत बताइएगा, क्योंकि टाइमर के अनुसार आंसर बताइएगा। ऐसा ना हो कि टाइमर खत्म हो गया फिर आंसर बता रहे हो। बताओ राइट आंसर यहां पे क्या होगा? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया अंकित सिंह, बहुत बढ़िया। ए के शारा गुप्ता, बहुत बढ़िया शारा गुप्ता जी, बहुत बढ़िया। दीपक सिंह क्षत्रिय, क्या हाल चाल है दीपक? गलत है सर, क्या गलत है, क्या गलत हो गया मेरे भाई? अंतिम और पहला गवर्नर वॉरेन हेस्टिंग्स। अरे देखो यहां पे, यहां पे देखो मैंने क्या आपको बताया, मैंने कहा कि पहला बंगाल का पहला गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव है, अंतिम गवर्नर वॉरेन हेस्टिंग्स है, और ये पहला गवर्नर जनरल बना है, पहला गवर्नर जनरल, पहला गवर्नर जनरल, ठीक है, याद रखिएगा। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, भाई साहब, भाई साहब सही कह रहे हो, सही कह रहे हो, रुको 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 रुको, एक मिनट, रुको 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 रुको, अरे पेन कहां गया? पहला क्वेश्चन आ गया, ये ये सेकंड क्वेश्चन आ गया। देखो यहां पे बात सुनो, सही कह रहा है बिल्कुल, बात सुनो, यहाँ पे दीपक सिंह छत्री बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। यहां पे एक्चुअली जो क्वेश्चन पूछा गया था वो ये पूछा गया था कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो सेकंड क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा मेरे भाई, क्योंकि वहां पे बंगाल मैंने जिक्र किया था, किसका? बंगाल का जिक्र किया था, यहां पे भारत का जिक्र नहीं किया था। तो मैंने बताया, मैंने आपको बिल्कुल सही है, मैंने बताया आपको बिल्कुल सही है, लेकिन जहां भारत का जिक्र होगा तो वहां पे आंसर होगा मेरे प्यारे साथियों क्या? ए, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, ठीक है, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी यहां पे ए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा ए करेक्ट ऑप्शन यहां पे हो जाएगा। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन से होंगे? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, लुइस माउंटबेटन, याद रखिएगा। अगर स्वतंत्र, ये स्वतंत्र भारत के हैं, स्वतंत्र भारत के हैं, स्वतंत्र भारत के, जब भारत स्वतंत्र हुआ था, और लेकिन अंतिम गवर्नर जनरल, ठीक है, अंतिम गवर्नर जनरल, अंतिम गवर्नर जनरल अगर आपसे पूछे यहां पे, तो यहां पे क्या हो जाएगा? माउंटबेटन हो जाएगा, ठीक है, क्या होगा? लुइस माउंटबेटन, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन जिसको लुइस माउंटबेटन कहते हैं। तो यहां पे दो चीजों में कंफ्यूजन हुआ, ठीक है, यहां पे दो चीजों में कंफ्यूजन हुआ, यहां पे दो चीजों में कंफ्यूजन हो गया। पहले तो ये हो गया कि मैंने बंगाल समझा, दूसरा भारत के अंतिम गवर्नर जनरल पूछ रहा है यहाँ पे। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? सी राजगोपालाचारी थे, ठीक है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे भारत के अंतिम गवर्नर जनरल माउंटबेटन थे। वारेन हेस्टिंग्स ये भारत का ये बंगाल का अंतिम गवर्नर था, ये बंगाल का अंतिम गवर्नर था। तो इस चीज को थोड़ा सा याद रखिएगा, हल्का सा कंफ्यूजन हो गया था यार, ठीक है, खैर कोई दिक्कत नहीं है, होता है भैया, आज तो शुरुआत में ही हो गया, खैर कोई बात नहीं। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आइए अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला प्रश्न आपके सामने आ गया, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का गठन किसने किया? सेकंड का आंसर, सेकंड क्वेश्चन का सभी को नंबर मिलेगा, ठीक है, तो एक नंबर सभी को मुफ्त में मिल गया। अब खाली मेहनत 44 क्वेश्चन के लिए करनी है, तो एक नंबर तो मैंने सभी को दे दिया, क्वेश्चन नंबर सेकंड का नंबर सभी को मिल गया, ठीक है। चलिए, तो आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का गठन किसने किया था। चलिए 15 सेकंड का टाइम है, फटाफट आंसर बताओ।
हाँ काफी उस क्वेश्चन में काफी वो हो गई ना, ऑप्शन भी लुइस उसमें लिख दिया उसने, खैर कोई नहीं। सेकंड क्वेश्चन का आंसर सभी को, सेकंड का एक नंबर सभी को मिल गया, जिसका खाता नहीं खुला उसका भी खुल गया। एक बार शेयर कर दो फटाफट, 200 प्लस जाना चाहिए सेशन आज। देखो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का गठन किसने किया था? तो याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, अलेक्जेंडर कनिंघम ने किया था। किसने किया था? अलेक्जेंडर कनिंघम ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा अलेक्जेंडर कनिंघम ने किया था भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का गठन। तो इसका आंसर क्या होगा यहाँ पे? एक करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। विलियम जॉन्स ने क्या किया था? एशियाटिक, याद रखिएगा Asiatic society, society Asiatic society की स्थापना की थी विलियम जॉन्स ने, ठीक है, याद रखिएगा अच्छी तरीके से। तो इसका क्या होगा? ए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। आइए क्वेश्चन नंबर फोर, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया कि आजादी के बाद भारत, आजादी के बाद भी कौन भारत का गवर्नर जनरल बना रहा? अरे भैया लो पंद्रह सेकंड फिर से, अब इसमें कंफ्यूजन मत होना। क्वेश्चन कह रहा है कि आजादी के बाद भी कौन भारत का गवर्नर जनरल बना रहा? Louis Mountbatten, Archibald Wavell, Victor Hope या फ्रीमैन फ्रीमैन थॉमस। आंसर बताओ यहां पे क्या होगा। मतलब आज तो भाई साहब क्वेश्चन एकदम जबराट जबराट क्वेश्चन है, क्यों भाई, क्यों? आज तो एकदम जबराट जबराट क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन का सभी को आंसर मैंने दे दिया, ठीक है, सेकंड क्वेश्चन सभी को दे दिया। तो देखो अगर बात करें तो आजादी के बाद भी कौन भारत का गवर्नर जनरल बना रहा? तो मेरे प्यारे साथियों लुइस माउंटबेटन ये बना रहा, क्योंकि 1946 याद रखिएगा अच्छी तरीके से, 1946 की बात करें हम लोग यहाँ पे तो 1947 के बाद भी अगर बात करें तो लॉर्ड माउंटबेटन गवर्नर जनरल बना रहा था, ठीक है, याद रखिएगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे? A is the right option यहाँ पे हो जाएगा। क्या होगा? ए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, पांचवा प्रश्न आपके सामने आ गया कि भारत में सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है? बताइए आंसर क्या होगा। पंद्रह सेकंड का टाइम है कि निम्नलिखित में से भारत में, निम्नलिखित में से भारत के किस सिविल सेवा का जनक माना जाता है? Lord Cornwallis, Warren Hastings, Lord Lord Wellesley, Lord William Bentinck. Answer बताओ यहां पे क्या होगा। आंसर बताओ यहां पे क्या होगा। अब यार क्वेश्चंस में क्या करें, लुइस लॉर्ड्स पता नहीं क्या क्या आ रहा है, लुइस फुड़ीस आ रहा है। <laughs> खैर कोई नहीं, टेंशन मत लो।
Nishu Upadhyay, sorry sir late हो गया आज टेस्ट वाले दिन। निशु क्यों लेट हो गए आप? हैं टेस्ट वाले दिन तो लेट नहीं होना। खलनायक गर्ल आंसर बताओ। संजू कुमार ऑफिशियल, राहुल बहुत बढ़िया, रियांश बहुत बढ़िया। देखो यहाँ पे कह रहा है कि भारत में सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है? तो याद रखिएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस को। किसको माना जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा का जनक माना जाता है, ठीक है। कॉर्नवालिस संहिता भी इसकी है, कॉर्नवालिस संहिता भी किसकी है? लॉर्ड कॉर्नवालिस की है, ठीक है, कॉर्नवालिस संहिता, ठीक है, याद रखिएगा। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को क्या माना जाता है? भारत में सिविल सेवा का जनक माना जाता है। तो पांचवे का क्या होगा? ए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। छठे क्वेश्चन पे आइए। चलिए पंद्रह सेकंड का टाइम आपके सामने है, आंसर बताओ क्या होगा यहाँ पे। जो आंसर बता दिया करे तो फटाफट शेयर भी कर दिया करे। कह रहा है कि डॉक्ट्राइन ऑफ लेप्स किसने बनाई है? लॉर्ड कर्जन, माउंटबेटन, डलहौजी या क्लाइव ने? किसने बनाई है? आंसर बताओ यहां पे क्या होगा फटाफट जल्दी से कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स नीति किसने बनाई है? कर्जन, माउंटबेटन, डलहौजी या फिर Robert Clive? What is the right answer? Correct answer यहां पे क्या होगा? तो मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा Lord Curzon, Lord Mountbatten, Lord Dalhousie, Robert Clive. अब क्लाइव को ऐसे लिख दिया रॉबर्ट क्लाइव, तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा मेरे प्यारे साथियों? लॉर्ड डलहौजी यहां पे हो जाएगा। डलहौजी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो एक तो हड़प नीति हो गई, हड़प नीति प्यारे साथियों डलहौजी द्वारा। हड़प नीति के बाद अगर मैं अगली बात करूं यहां पे तो रेलवे रेलवे लाइन का विस्तार करने वाला यही व्यक्ति था। अगर ये रेलवे लाइन का विस्तार नहीं करता तो फिर सुबह सुबह हम लोग कहां जाते, मामला गंभीर हो जाता। तो एक काम इसने अच्छा किया कि पटरियों पे निकल जाते थे, लेकिन अब कम हो गया है थोड़ा सा, है ना। डाक टिकट, ठीक है, डाक टिकट हो गया यहाँ पे, डॉक टिकट हो गया। इसने क्या किया था? अवध को मेरे प्यारे साथियों, अवध को, अवध को कुशासन, याद रखिएगा कुशासन, अवध को कुशासन का आरोप लगाकर हड़पा था। कुशासन का आरोप लगाकर लगाकर क्या किया था इसने? हड़पा था। कुशासन का आरोप लगाकर इसको हड़का था। कर्जन के बारे में अगर मैं बात करूं तो मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा जो आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, सॉरी कर्जन के समय पे अगर मैं बात करूं, यहां पे ध्यान से देखिएगा, एक तो यार पता नहीं इसमें क्या है, पेन का ही ऑप्शन क्यों नहीं आता, इधर आएगा क्या? कर्जन, बंगाल विभाजन, ठीक है, बंगाल विभाजन कर्जन के समय क्या हुआ था? लॉर्ड कर्जन था बंगाल विभाजन के समय, ठीक है, याद रखिएगा जब बंगाल विभाजन हुआ था, ठीक है। डलहौजी के समय क्या था? द्वैध, द्वैध शासन, द्वैध शासन लागू किया था किसने? डलहौजी ने लागू किया था, द्वैध सॉरी क्लाइव ने लागू किया था। और इसका अंत करने वाला व्यक्ति कौन था? तो अंत करने वाले व्यक्ति का नाम था वॉरेन हेस्टिंग्स, वॉरेन हेस्टिंग्स था, ठीक है, याद रखिएगा। अंत करने वाले व्यक्ति का नाम क्या था? वॉरेन हेस्टिंग्स था, ठीक है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारतीय संविधान के अस्तित्व में आने से पहले भारत का आखिरी गवर्नर जनरल कौन था? हे भगवान, आज कितना गवर्नर जनरल पूछ दिया भाई। भारत, भारतीय संविधान के अस्तित्व में आने से पहले भारत का आखिरी गवर्नर जनरल कौन था? Chakravarti Rajagopalachari, Viscount Mountbatten, doctor Rajendra Prasad, Viscount Wavell. गजब गजब का ऑप्शन भाई साहब आ रहा है इसमें, बताओ आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया। और ये क्वेश्चन आपका एसएससी सीपीओ एसआई में पूछा गया प्रश्न है ये, कि भारतीय संविधान के अस्तित्व में आने से पहले भारत का आखिरी गवर्नर जनरल कौन था? अच्छा प्रश्न है यार, बताओ आंसर क्या होगा। टाइमर तो मैंने आपको दे ही दिया है, तो याद रखिएगा इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा मेरे प्यारे साथियों, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। भाई याद रखिएगा अच्छी तरीके से, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, क्योंकि 26 जनवरी 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? संविधान लागू हुआ था, ठीक है। 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? संविधान लागू हुआ था, संविधान अस्तित्व में आया था। तो उससे पहले जो गवर्नर थे वो कौन थे? सी राजगोपालाचारी थे, यानी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा ए, ठीक है, ए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए। अगला क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? राजाजी, लॉर्ड माउंटबेटन, राजेंद्र प्रसाद या फिर लॉर्ड वेवेल। स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? बताओ भाई आंसर क्या होगा। स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे?
बताइए भैया। और सेशन को एक बार लाइक शेयर कर दो यार जल्दी से। याद रखिएगा स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल थे जिनका नाम है लॉर्ड माउंटबेटन। एक बार गवर्नर जनरल लिखा दूं क्या पहले और अंतिम, बताओ एक बार गवर्नर जनरल पहले अंतिम लिखा दूं क्या? खैर चलो अभी तो टेस्ट है, फिर लिखाऊंगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला प्रश्न आपके सामने है कि बंगाल सती विनियमन अठारह सौ उनतीस भारत के किस गवर्नर जनरल द्वारा लाया गया था? अधिनियम भी इसे हम लोग कहते हैं, अधिनियम, ठीक है। बंगाल सती अधिनियम अठारह सौ उनतीस भारत के किस गवर्नर जनरल द्वारा लाया गया था? अठारह सौ उनतीस भारत के किस गवर्नर जनरल द्वारा लाया गया था? Edward Law, Lord William Bentinck, Sir Henry Hardinge, William Butterworth Bailey. तो सभी को अच्छी तरीके से पता है प्यारे साथियों कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि सती प्रथा, याद रखिएगा, सती प्रथा, सती प्रथा का अंत किसने किया था? सती प्रथा पर रोक किसने लगाई थी? विलियम बेंटिंक ने लगाई थी। और किसके सहयोग से, किसके सहयोग से लगाई थी? तो याद रखिएगा राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय के सहयोग से, मोहन राय के सहयोग से, राजा राम मोहन राय के सहयोग से, ठीक है, याद रखिएगा राजा राम मोहन राय के सहयोग से। ओके चलिए, ठीक है, याद रखिएगा अच्छी तरीके से। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, दसवां प्रश्न आपके सामने आ गया। कह रहा है कि किस गवर्नर जनरल के समय भारत का स्वतंत्रता संघर्ष सिपाही विद्रोह हुआ? क्वेश्चन आपके सामने है कि किस, किस गवर्नर जनरल के समय भारत का स्वतंत्रता संघर्ष सिपाही विद्रोह हुआ था? Lord Ellenborough, Lord Ellenborough, Lord Hardinge, William Bentinck या फिर कैनिंग। बताओ आंसर क्या होगा? पंद्रह सेकंड का टाइम है यार, एक बार जल्दी से आप लोग शेयर कर दीजिए फटाफट।
बताओ भैया यार, एक बार ना शेयर कर दो जल्दी से, 10 क्वेश्चन तक पहुंचे अब तक तो कम से कम 150 क्रॉस कर देना चाहिए मेरे भाई। हाँ बताओ, 123 है यार, मतलब 500 लड़कों का अपना पूरा परिवार है यार, और परिवार में सिर्फ 123 ही लड़के फिर बाकी का डेटिंग करने गए हो क्या? है जादू टोना को टहलाने ले गए हो क्या? नौकरी पालो बेटा, है ना। जल्दी से फटाफट शेयर कर दो एक बार जल्दी से, दिल मत दुखाओ मेरा यार, सब कुछ दिख रहा है, बस दिल ही प्रसन्न है, उसको दिखा दोगे तो फिर मामला गड़बड़ा जाएगा। तो कह रहा है कि स्वतंत्रता संघर्ष सिपाही विद्रोह हुआ, मतलब सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन की अगर हम क्रांति की बात यहां पे करते हैं तो याद रखिएगा लॉर्ड कैनिंग के समय पे हुआ था। किसके समय पे हुआ था? लॉर्ड कैनिंग के समय पे हुआ था। यानी क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर आपका हो जाएगा 4, ठीक है, डी करेक्ट ऑप्शन यहां पे हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन यहां पे आपके सामने है कि भारत के गवर्नर जनरल के रूप में लुइस माउंटबेटन की जगह किसने ली थी? अच्छा याद रखना, इनके नाम के आगे लॉर्ड लगा दिया जाता था, ऐसे करके लॉर्ड लगा दिया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे लुइस लिख दिया गया है, लुइस नाम था इसका, लुइस माउंटबेटन की जगह किसने ली थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने या सी राजगोपालाचारी ने? बताओ आंसर यहां पे क्या होगा मेरे भाई, जल्दी से जल्दी से फटाफट आंसर बताओ क्या होगा कि भारत के गवर्नर जनरल के रूप में लुइस माउंटबेटन की जगह किसने ली थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सी राजगोपालाचारी। तो याद रखिएगा यहां पे जो राइट ऑप्शन हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों वो क्या होगा? सी राजगोपालाचारी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी 4 इज द राइट ऑप्शन आपके सामने होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर क्या होगा? 4 यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। ओके, अगले पे आइए। अगला क्वेश्चन है कि पहला हिंदी अखबार 30 मई 1826 को शुरू किया गया था। यह दिन हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इस अखबार का नाम क्या था? बंगाल गजट, उदंत मार्तंड, अमर उजाला या समाचार सुधा वर्षन? आंसर बताओ मेरे प्यारे साथियों यहां पे क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बताइए इस प्रश्न का आंसर बताइए क्या होगा, जल्दी से फटाफट आंसर बताओ मेरे प्यारे साथियों इस प्रश्न का क्या हो जाएगा।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गजब का प्रयास कर रहे हैं आप लोग। थोड़ा सा दिमाग लगाइए। कह रहा हूं कि पहला हिंदी अखबार, मैं पहला हिंदी अखबार की बात कर रहा हूं, 1826 पहला हिंदी अखबार। दिमाग लगाओ, दिमाग, दिमाग लगाओ, दिमाग। पहला हिंदी अखबार की बात कर रहा हूं मैं, हिक्की की बात नहीं कर रहा हूं। मतलब एक ने आंसर ए दे दिया तो ए ए ए ए ए ए लगे पड़े हो सबके सब। अरे देख तो लो मेरे भाई, क्वेश्चन तो पढ़ लिया कर। सब बंगाल गजट बंगाल गजट लगे हुए। उदंत मार्तंड करेक्ट ऑप्शन होगा सी यहां पर। वो आप लोगों से क्या कह रहा है, वो आप लोगों से कह रहा है पहला हिंदी अखबार 30 मई 1826 को, तो यहां पे सी करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा। अब जल्दबाजी में आंसर एग्जाम हॉल पे दिया होगे, फिर जाके रोगे जाके कि ये क्या हो गया यार, गजब करते हो मेरे भाई। लगता है तुमको स्पेशल डोज देनी पड़ेगी। हाँ, इन चीजों को तो कम से कम मेरे भाई याद रखो यार। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सी। और कसम है तुम लोगों को, अगर मुझसे गलत तुम लोगों ने अगर स्कोर मुझे बताया तो नंबर बढ़ाने के चक्कर में गलत स्कोर मत बताना। अगर किसी का एक एक क्वेश्चन भी सही हुआ हो ना तो दिल से बताना गुरुजी एक सही हुआ, और सबके कमेंट आना चाहिए कितने कितने सही हुए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए लोकमान्य तिलक द्वारा कौन सा अखबार शुरू किया गया था? केसरी, अमृत, बाजार पत्रिका, गदर या फिर हरिजन। बताओ आंसर यहां पे क्या होगा, कौन सा शुरू किया गया था मेरे भाई? बताइए एक बार आंसर यहां पे क्या होगा, जल्दी से फटाफट। कौन सा शुरू किया गया था मेरे भाई? और 150 पहुंचाना है आज सेशन को। चलिए बताओ आंसर क्या होगा यहां पे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। केसरी, केसरी, हाँ गुड इवनिंग सर, इन्होंने अभी गुड इवनिंग की है। तेरह क्वेश्चन निकल गए मेरे भाई। A Kesari is the correct option होगा, केसरी यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन है, किसे फादर ऑफ इंडिया सर्विसेज कहा जाता है? किसे फादर ऑफ इंडिया सर्विसेज कहा जाता है? Pandit Jawaharlal Nehru, doctor Rajendra Prasad, Lord Cornwallis, Sardar Vallabh Bhai Patel. Answer क्या होगा मेरे भाई, जल्दी से फटाफट बताओ आंसर क्या होगा। किसे फादर ऑफ इंडिया कहा जाता है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक बार बताएंगे मेरे प्यारे साथियों आंसर क्या होगा जल्दी से।
चलिए, बार बार नीचे देखना पड़ता था कमेंट के लिए, तो फोन ही खोल लिया, ठीक है। बताओ बताओ जल्दी बताओ आंसर क्या होगा। सी आंसर बता रहे हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है फादर ऑफ इंडिया सर्विसेज का। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया, लाजवाब, अति उत्तम। ये तो बहुत शानदार जबरदस्त आप लोगों ने बताया है, इसकी मैं बहुत बहुत सराहना करता हूं मेरे प्यारे साथियों, याद रखिएगा मेरे भाई। यहां देख क्या लिखा है, किसे father of, father of India services, India services, कहीं सिविल का नाम लिखा है? अपने आप दिमाग लगा लेते हो, कहीं सिविल सर्विसेज का नाम लिखा हुआ है? कह रहा है कि फादर ऑफ इंडिया सर्विसेज के नाम से किसे जाना गया है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल, लौह पुरुष, लौह पुरुष, लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल, लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल। यानी करेक्ट ऑप्शन यहां पे क्या होगा? डी, यानी फोर ऑप्शन यहां पे राइट हो जाएगा। Neha Kumari good evening Neha, good evening Neha. Late हो गई हो नेहा जी आप, है ना? क्यों लेट हो गई आप? आज पता था आज आपको टेस्ट है, कोई बात नहीं। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। भारतीय स्वतंत्रता के दौरान समाचार पत्र यंग इंडिया किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? भारतीय स्वतंत्रता के दौरान समाचार पत्र यंग इंडिया किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? B R Ambedkar, Subhash Chandra Bose, Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru. Answer बताओ यहां पे क्या होगा। श्वेता गोस्वामी सॉरी लिख के भेज रही, क्या हुआ श्वेता जी? आप भी अभी आई हैं क्या तुरंत? गलत बात है श्वेता जी, आप तो होनहार हैं, आप तो क्लास में हमेशा पहले रहती हैं। बानो परवीन हमको पता नहीं था, बस यही तो गड़बड़ी हो गई। ग्रुप में जुड़ जाओ सभी लोग, current affair by Vivek sir, उसमें नोटिफिकेशन आ जाता है, क्लास ज्वाइन कर लो, ठीक है। शाम को रोज छह बजे क्लास होती है मेरे भाई। तो भारतीय स्वतंत्रता के दौरान समाचार पत्र यंग इंडिया को किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? तो मेरे भाई महात्मा गांधी के द्वारा। किसके द्वारा? महात्मा गांधी के द्वारा प्रकाशित किया गया था। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पे क्या होगा? सी यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा? सी, महात्मा गांधी यहां पे राइट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए। अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी को दक्षिण अफ्रीका में एम्बुलेंस सेवाओं में उनके योगदान के लिए अंग्रेजों के कैसर ए हिंद पदक से किसने सम्मानित किया था? क्वेश्चन कह रहा है कि महात्मा गांधी को दक्षिण अफ्रीका में एम्बुलेंस सेवाओं में उनके योगदान के लिए अंग्रेजों के कैसर ए हिंद पदक से किसने सम्मानित किया था? डलहौजी, हॉर्डिंग, कैनिंग और कर्जन। अगर आपको पता चल जाए कि दक्षिण अफ्रीका से कब लौट के आए थे, चलो हिंट दे देता हूं, 1915 में लौट के आए थे। अब तो आंसर बता दो, अब तो आंसर बता देना मेरे भाई, अब तो आंसर बता देना, अब तो गड़बड़ मत करना मेरे भाई, अब तो आंसर बता देना।
शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और जिसका सही आंसर हो वो एक बार लाइक भी कर देगा फटाफट, लाइक की संख्या कम है। और जल्दी से एक बार शेयर कर दो, 150 पहुंचने वाले हैं बस। क्या आंसर होगा मेरे भाई? तो याद रखिएगा बिल्कुल सही, third is the right option होगा, लॉर्ड हॉर्डिंग। क्या होगा? लॉर्ड हॉर्डिंग यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन है कि वह व्यक्ति जिसे गुरुदेव के नाम से जाना जाता है, राजगुरु, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी। वह व्यक्ति जिसे गुरुदेव के नाम से जाना जाता है, क्या नाम है उसका मेरे प्यारे साथियों? क्या नाम है जल्दी से बताओ एक बार। वह व्यक्ति जिसे गुरुदेव के नाम से जाना जाता है, क्या नाम है उनका? बताओ प्यारे साथियों आंसर क्या होगा? तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सी, रविंद्रनाथ टैगोर। क्या होगा? रविंद्रनाथ टैगोर। क्या होगा यहाँ पे? रविंद्रनाथ टैगोर करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। C is the right option यहाँ पे आपके सामने हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, क्वेश्चन नंबर 18। अठारहवां क्वेश्चन आपके सामने आ गया कि रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी ने दी थी, पंडित नेहरू ने दी थी, लाला लाजपत राय ने दी थी, या फिर बाल गंगाधर तिलक ने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? आंसर बताओ यहाँ पे क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, अति उत्तम अति उत्तम, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, अति उत्तम अति उत्तम, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। किसने दी थी मेरे प्यारे साथियों उपाधि? है भैया किसने दी थी? तो आपका आंसर यहां पे क्या होगा कि गुरुदेव महात्मा गांधी ने उपाधि दी थी। किसने दी थी? महात्मा गांधी ने उपाधि दी थी। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया। किसने दी थी प्यारे साथियों? महात्मा गांधी ने उपाधि दी थी, ठीक है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आओ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि गांधी जी को ब्रिटिश ने कौन सी उपाधि प्रदान की थी जो उनके द्वारा त्याग दी गई? राय बहादुर, राय साहेब, हिंद केसरी या कैसर ए हिंद? आंसर बताओ यहां पे क्या होगा। क्वेश्चन प्यारे साथियों ध्यान से सुन लो, कह रहा है कि गांधी जी को ब्रिटिश ने कौन सी उपाधि दी थी जो उनके द्वारा त्याग दी गई थी? आंसर बताओ यहाँ पे क्या होगा। थोड़ा फास्ट चलेंगे हम लोग, ठीक है, थोड़ा स्पीड से करेंगे क्योंकि क्वेश्चंस ज्यादा है, टाइम अपन के पास थोड़ा कम है, ठीक है, थोड़ा स्पीड से लेके चलेंगे हम सेशन को, ओके, थोड़ा सा स्पीड से लेके चलेंगे सेशन को। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? कैसर ए हिंद। अभी मैं थोड़ी देर आपको पढ़ाया था, कैसर ए हिंद की उपाधि क्या की थी उन्होंने? त्याग दी थी। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन है कि भारत की आजादी की लड़ाई के दौरान करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा किसने दिया था? भारत की आजादी के दौरान करो या मरो का नारा किसने दिया था? वीर सावरकर, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी या सुब्रमण्यम भारती? तो याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, महात्मा गांधी ने नारा दिया था। 1942 में क्या हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन।
भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। और इसी आंदोलन के दौरान मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा अच्छी तरीके से, करो या मरो का नारा देने वाले कौन थे? बापूजी थे, बापूजी, है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 21, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, तुम मुझे एक घंटा दो मैं तुम्हें नंबर दिलवाऊंगा? ये कथन बाहुबली सर का है। और ये कथन किसका है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस। करेक्ट ऑप्शन बताओ यहां पे क्या होगा? तो मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा Subhash Chandra Bose is the right option यहां पे हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Subhash Chandra Bose is the correct option यहां पे आपके सामने हो जाएगा प्यारे साथियों, ठीक है, याद रखिएगा Subhash Chandra Bose is the right option यहां पे आपके सामने हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहां पे है कि ऐसे जियो जैसे कि यह आपका आखिरी दिन है और ऐसे सीखो कि आप हमेशा जीवित रहेंगे। यह शब्द किनके द्वारा कहे गए हैं? यह शब्द किसके द्वारा कहे गए हैं? आंसर बताओ एक बार जल्दी से, क्या हो जाएगा? यह शब्द किसके द्वारा कहे गए हैं? जल्दी से बताएंगे आंसर क्या होगा। फटाफट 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 आंसर बताओ भैया प्यारे साथियों, क्या हो जाएगा जल्दी से। और मेरे भाई एक बार सेशन को जल्दी से शेयर भी कर दो यार, जिन लोगों ने सेशन को शेयर नहीं किया है एक बार जल्दी से फटाफट सेशन को शेयर कर देंगे। 150 जल्दी से करा दो मेरे भाई, अभी तक 150 नहीं हुए मेरे भाई, अभी तक 150 नहीं हुए, जल्दी से सेशन को शेयर करके 150 कराओ। राइट ऑप्शन क्या होगा? महात्मा गांधी, याद रखिएगा महात्मा गांधी राइट ऑप्शन होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आओ, बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? जवाहरलाल नेहरू को, वल्लभ भाई पटेल को, सरोजनी नायडू को या फिर लोकमान्य तिलक को? आंसर बताओ यहां पे क्या होगा। यार मेरे भाई एक बार जोड़ लगा दो यार जल्दी से, फटाफट फटाफट एक बार जल्दी से डेढ़ सौ प्लस करा दो मेरे भाई यार, है ना। हंड्रेड लाइक हो गए, डेढ़ सौ प्लस ले जाओ, बस बीस लड़के और जोड़ने मेरे भाई। और जैसे ही डेढ़ सौ प्लस होना है स्क्रीनशॉट खींच के मेरे पास भेज देना यार, ठीक है, क्योंकि मैं तो यहाँ पे आपका टेस्ट देख रहा हूँ, ठीक है। तो जल्दी से खलनायक गर्ल एक बार जल्दी से ग्रुप में शेयर करके सबको बुला दो यार, जल्दी से डेढ़ सौ प्लस पहुंचाओ फटाफट। तो करेक्ट यहाँ पे क्या होगा याद रखिएगा मेरे भाई, वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आज क्या नाम है वो नहीं आई क्या आज? वंदना श्रीवास्तव, वीरांगना, ये सब कहाँ है आज? ना वो पल्लवी भी नहीं दिखाई दे रही आज तो। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहां पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है। सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है, यह शब्द किसने कहे हैं? याद रखिएगा अच्छी तरीके से, गौतम बुद्ध, महात्मा गांधी, बराक ओबामा और दलाई लामा।
आंसर आपको बताना है कि सहिष्णुता के अभ्यास में उसका दुश्मन ही उसका सबसे अच्छा दोस्त होता है, यह शब्द किसने कहा है? अच्छा वीरांगना तुम हो, वेरी गुड वेरी गुड, मुझे लगा कि आज तुम सब लोगों ने छुट्टी कर ली। आंसर बताओ यहाँ पे क्या होगा भैया, 150 जल्दी से कराओ। तो याद रखिएगा राइट ऑप्शन क्या होगा, दलाई लामा। क्या होगा? Dalai Lama is the right option यहाँ पे हो जाएगा कि सहिष्णुता के अभ्यास में उसका सबसे अच्छा शिक्षक होता है, ठीक है, दलाई लामा द्वारा कथन है। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला प्रश्न आपके सामने है कि हम वह हैं जिसे हमारे विचारों ने बनाया है, इसीलिए आप जो सोचते हैं उस पर ध्यान दें। शब्द गौण है, विचार रहते वे दूसरे तक जाते हैं, ऐसा किसने कहा है? आंसर बताओ यहां पे क्या होगा मेरे भाई। जैसे ही 150 प्लस हो जाए ना तो आप स्क्रीनशॉट लेके मुझे भेज दीजिएगा, ठीक है। चलिए बताइए आंसर यहां पे क्या होगा। तो याद रखिएगा करेक्ट ऑप्शन यहां पे होगा मेरे प्यारे साथियों, याद रखिएगा स्वामी विवेकानंद, ठीक है। क्या राइट ऑप्शन होगा यहाँ पे? स्वामी विवेकानंद यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। Okay, Swami Vivekananda correct option होगा क्वेश्चन नंबर 25। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पे है कि भारत में पश्चिमी शिक्षा एवं अंग्रेजी भाषा शुरू करने के लिए वकालत किसने की थी? क्वेश्चन यहां पर है कि भारत में भारत में पश्चिमी शिक्षा एवं अंग्रेजी भाषा शुरू करने के लिए वकालत किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक, राजा राम मोहन राय, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले। आंसर यहां पे क्या होगा? तो याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, Raja Ram Mohan Roy is the correct option यहां पे हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा? Raja Ram Mohan Roy is the right option यहां पे हो जाएगा। अगले में आइए कि भारत में शिक्षा की प्रगति की समीक्षा हेतु विलियम हंटर समिति का गठन किस वर्ष किया गया? विलियम हंटिंग समिति का गठन किस वर्ष किया गया? आंसर बताओ क्या होगा। भारत में शिक्षा की प्रगति हेतु विलियम हंटर समिति का गठन किस वर्ष किया गया? जल्दी से आंसर बताएंगे। और मेरे प्यारे साथियों एक बार सेशन को शेयर कर दो यार, हाँ मतलब आज नहीं कराओगे, आज 150 प्लस जाना चाहिए सेशन यार। एक बार सभी लोगों से निवेदन है भैया शेयर कर दो सेशन को एक बार जल्दी से, है ना। 144 हो चुके हैं, 150 प्लस ले जाओ मेरे भाई, ठीक है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा याद रखिएगा अठारह सौ बयासी, ओके, ए करेक्ट ऑप्शन होगा 27 का। नेक्स्ट पे आइए, वयस्क शिक्षा संगठन एडल्ट एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन ज्ञान प्रसारक मंडली शुरू किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने, गोपाल कृष्ण गोखले ने, लोकमान्य तिलक ने, सरोजनी नायडू ने। आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा। आंसर बताएंगे मेरे प्यारे साथियों क्या होगा, तो याद रखिएगा करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पे Dada Bhai Naoroji is the right option हो जाएगा, ठीक है। अब समय थोड़ा कम है इसलिए थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूं, ठीक है, तो कोई टेंशन मत लीजिएगा। दादा भाई नौरोजी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।
अगले प्रश्न की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन है कि अठारह सौ चौरासी में डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना पुणे में किसके द्वारा की गई थी? ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि अठारह सौ चौरासी में डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा। तो याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, विष्णु शादी चिपलूकर और बाल गंगाधर तिलक द्वारा यह स्थापना की गई थी। ठीक है, याद रखिएगा डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना, काफी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उस वास्तुकार का नाम बताएं जिसने नई दिल्ली को डिजाइन किया। उस वास्तुकार का नाम बताएं जिसने नई दिल्ली को क्या किया, डिजाइन किया। उस वास्तुकार का नाम बताएं जिसने क्या किया, नई दिल्ली को डिजाइन किया। नई दिल्ली को डिजाइन करने वाला वास्तुकार का नाम क्या है? तो याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, सर एडविन लुटियंस। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, बी, सेकंड ऑप्शन यहां पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, सेकंड क्या होगा, जैसे ही डेढ़ सौ हो जाए ना, स्क्रीनशॉट लेके मुझे भेज देना। ये जिम्मेदारी सभी लड़के और लड़कियों की है जो मुझसे जुड़े हुए हैं 150 पे, क्योंकि यहाँ पे ना आ, मैं आप लोगों को सीधे क्वेश्चंस करा रहा हूँ। ठीक है, इसलिए आपके कमेंट्स भी नहीं देख रहा हूँ, इसलिए मैं लाइव देख ही नहीं रहा हूँ कि कितने लोग लाइव हैं कितने लाइव नहीं हैं। ठीक है, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि 150 कराओगे, स्क्रीनशॉट आप मेरे पास भेजोगे, सर 150 करा दिया, इसीलिए मैंने बंद कर दिया सिस्टम। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि दिल्ली में दिल्ली में संसद भवन का निर्माण किस अवधि के दौरान किया गया था? दिल्ली में संसद भवन का निर्माण किस अवधि के दौरान किया गया था? अठारह सौ पंचानवे से 1900, 1901 से 1909, 1921 से 1927, 1931 से 1935। आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर बताओ। तो मेरे प्यारे साथियों याद रखिएगा 1921 से लेके 1927। ठीक है, सी करेक्ट ऑप्शन होगा, 1921 से लेके 1927। अगले में आइए। अगला प्रश्न आपके सामने है कि जीरो जीरो माइकल स्टोन को ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया था, जो इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरियों को मापने के लिए करते हैं। यह कहां है? मुंबई, कोलकाता, नागपुर, नई दिल्ली। मुंबई, कोलकाता, नागपुर, नई दिल्ली। आंसर बताना है आपको यहां पे क्या होगा। मेरे प्यारे साथियों एक बार जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर कर दो भैया सभी लोग जल्दी से, है ना। 142 है, मैंने अभी देखा है 142 है, इसका मतलब आठ लोगों को और जोड़ना है। तो मेरे भाई क्या होगा अपना, आठ लोगों को और जोड़ना है तो अपना क्या हो जाएगा मेरे भाई, 150 प्लस हो जाएंगे। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या हुआ याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, नागपुर। ठीक है, या क्या नागपुर यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा, क्योंकि the zero mile stone was established by the British who used this point to measure all distance, where is it. तो याद रखिएगा नागपुर करेक्ट ऑप्शन होगा। ये नागपुर में है मेरे प्यारे साथियों। ठीक है, कहां पर है ये? नागपुर में है।
अगले क्वेश्चन की तरफ आइए तो अगला प्रश्न आपके सामने यहां पर यह रहा। क्वेश्चन आपके सामने कि अब्दुर, अब्दुर रहमान और ब्रिटिश राज्य के प्रतिनिधि श्री मार्टिमर, मार्टिमर की स्थापना के समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। रेडक्लिफ पर, डूरंड रेखा पर, मार्टिमर रेखा पर या फिर मैकमोहन रेखा पर? किस रेखा पर हस्ताक्षर किए गए थे मेरे भाई? आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा, किस रेखा पर हस्ताक्षर किए गए थे? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लाजवाब, लाजवाब। जल्दी से 150 प्लस कराइए मेरे भाई। और 33वां नंबर क्वेश्चन चल रहा है, देखो सब फंसोगे इस क्वेश्चन में। कमेंट्स ऑन कर लूं क्या आप लोगों के? एक मिनट रुको, मोबाइल पे कमेंट्स, चलिए कमेंट्स आपके ऑन कर लिए मैंने। बताओ भाई आंसर क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन यहां पे क्या होगा? बस मुझे पता था सब यही बताओगे। कह रहा है कि अब्दुल रहमान और ब्रिटिश राज्य के प्रतिनिधि श्री मार्टिमर ने किसकी स्थापना के समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? डूरंड रेखा, याद रखिएगा डूरंड रेखा पर, ठीक है, डूरंड रेखा। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा? B is the right option यहाँ पे हो जाएगा। क्या होगा? बी राइट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आइए कि तमिलनाडु, तमिलनाडु में हुए नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तमिलनाडु में हुए नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? बताओ आंसर यहां पे क्या हो जाएगा। नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? जल्दी से आंसर बताएंगे क्या होगा। तो याद रखिएगा सी राजगोपालाचारी, ठीक है। तमिलनाडु, तमिलनाडु में हुए नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो याद रखिएगा सी राजगोपालाचारी यहां पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्या होगा? सी राजगोपालाचारी यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, निम्नलिखित शहरों में से किसे प्राचीन समय में देसिंग नाडु कहा जाता है? कोल, कोल्लम, मैसूर, मदुरई और चित्तौड़। बताओ आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आंसर बताओ यहां पे क्या होगा मेरे प्यारे साथियों। तो याद रखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर होगा डेसिंग नाडु, डेसिंग नाडु, इसको प्यारे साथियों प्राचीन समय पे है ना। Which of the following cities was called Desingu in ancient times? Kollam, A correct option होगा कोल्लम, ठीक है। कोल्लम को कहा जाता है, चित्तौड़ को नहीं, मदुरई को नहीं, मैसूर को नहीं, Kollam is the right option होगा। तो A is the correct option हो जाएगा कोल्लम। यहां पे क्या होगा? ए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, Kollam is the right option यहां पे होगा, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आइए। क्वेश्चन नंबर 36 कह रहा है कि चिलियान वाला युद्ध कब लड़ा गया? चिलियान वाला युद्ध कब लड़ा गया? 1865 में लड़ा गया, अठारह सौ बानवे में लड़ा गया, अठारह सौ उनचास में या अठारह सौ छप्पन में? चिलियान वाला युद्ध कब लड़ा गया था? बताओ आंसर क्या होगा यहाँ पे। यार मेरे भाई एक बार सेशन को शेयर कर दो सभी लोग जल्दी से। कहां चले गए सभी लोग यार?
आधा अधूरा टेस्ट छोड़ के जा रहे हो, पाप लगेगा तुम्हें बहुत भयंकर वाला। अठारह सौ उनचास याद रखिएगा, चिलियान वाला युद्ध कब लड़ा गया? अठारह सौ उनचास में लड़ा गया। अगले क्वेश्चन की तरफ आओ। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, क्वेश्चन नंबर 37। निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह ब्रिटिश शासकों द्वारा लगाए गए प्रतिबंधों के विरुद्ध नहीं था? फकीर एवं सन्यासी विद्रोह, इंडिको विद्रोह, संथाल विद्रोह और नक्सलबारी विद्रोह। तो आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा? आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, करेक्ट आंसर होगा नक्सलबारी विद्रोह। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला प्रश्न आपके सामने है कि आत्मसम्मान का अभियान एक ऐसा अभियान है जिसका लक्ष्य ऐसा समाज निर्मित कर, करना है जहां पिछड़ी जातियों को भी समान मानव अधिकार प्राप्त हो। इसकी शुरुआत किसने की? करेक्ट आंसर बताओ यहां पे क्या होगा, इसकी शुरुआत किसने की है? तो याद रखना इसकी शुरुआत करने वाले व्यक्ति का नाम है ई ईवी रामसामी। ठीक है, ईवी रामसामी। अगले में आओ, इसके बाद लास्ट क्वेश्चन होगा। ठीक है, चालीस ही क्वेश्चंस कराऊंगा। अठारह सौ छियासठ में East India Company, East India संघ की स्थापना किसने की थी? अठारह सौ छियासठ में ईस्ट इंडिया संघ की स्थापना करने वाले व्यक्ति का नाम क्या था? तो दादा भाई नौरोजी था। ठीक है, क्या नाम था? दादा भाई नौरोजी। निम्न में से कौन से वर्ष भारत पाक युद्ध नहीं हुआ? निम्न में से कौन से वर्ष भारत पाक युद्ध नहीं हुआ? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ बासठ में भारत पाक का युद्ध नहीं हुआ। उन्नीस सौ बासठ में भारत और पाक का युद्ध नहीं हुआ। ठीक है, इसको आप लोग याद रखिएगा। और एक चीज और मेरे प्यारे साथियों, 40 में 40 प्रश्नों में जिसने 35 प्रश्नों का आंसर सही दिया है, 35 प्रश्नों का आंसर सही दिया है, आप सचिवालय सहायक की रेस में हैं, सचिवालय सहायक की रेस में हैं, और बाकी के लोगों को मेहनत करने की आवश्यकता है। ठीक है, मेहनत करने की क्या है, मेहनत करने की आवश्यकता है, आवश्यकता। तो आप सभी लोग कमेंट करके मुझे बताएंगे कि आपका स्कोर क्या रहा। ठीक है, आप सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि आज आपका स्कोर क्या रहा, कमेंट करके बताओगे, मैं सबका रिप्लाई कर दूंगा। तो मेरे प्यारे साथियों, नेक्स्ट क्लास का टाइम हो चुका है। ठीक है, हाँ भाई, चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो आप लोगों ने, आप लोगों ने कितने सही किए हैं? ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं भैया, जितने जितने सही किए कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है। ठीक है, हाँ, नहीं नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कितना सही गया है? चौंतीस सही हुआ है। एक कह रहे हैं सर डी आंसर, अच्छा अच्छा, तैतीस सही है। चलो मैं थोड़ा सा क्वेश्चन थोड़ा टफ थे यहां पे, चालीस की जगह अगर मैं बात करूं, बत्तीस प्लस वाले जितने भी बत्तीस से लेके बत्तीस से जितने भी ज्यादा है, बत्तीस से जिसके भी जितने भी ज्यादा है, वो सभी सचिवालय सहायक की रेस में है, ठीक है। दो नंबर और कम कर दिए क्योंकि बीच के प्रश्न थोड़े से टफ थे। बत्तीस से नीचे वालों को मेहनत करने की अति आवश्यकता है, ठीक है। जो थर्टी टू प्लस है सब बहुत बढ़िया है, लाजवाब है। और ऐसा नहीं जिनके तीस सही है, अट्ठाईस सही है तो वो बाहर, ऐसा नहीं है, उनको मेहनत करने की आवश्यकता है। अब हम लोग जब टेस्ट में मिलेंगे तो आप कोशिश कीजिएगा कि उस टेस्ट पेपर में हम लोग 50 में 50 प्रश्नों का सही आंसर दे सके, ठीक है, क्योंकि 50 नंबर का ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। 50 नंबर के ही आपके क्या होते हैं प्रश्न होते हैं और 50 क्वेश्चन ही होते हैं। तो ध्यान देने योग्य बात यह है कि हमें पूरा का पूरा क्या करना है, 50 का करना है, ठीक है। चलिए तो मेरे प्यारे साथियों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल सुबह सात बजे करंट अफेयर की मैराथन क्लास, जिसमें पिछले छह महीनों के आपको कराऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.